तो बात यहाती है कि अल्टिमेट जो फंड़ा है वोग क्या है GDP डेम्प में से डेप्रिशन माइनस किया यह फॉर्मूला है अब यह फॉर्मूला ऐसा क्यों है यह इसको हम पर बात करना नहीं कोई भी चीज़ ग्रोस पर दे रखी है तो उसमें से डेप्रिशन माइनस कर देते हैं तो वह किस पर आ जाती है वह चीज़ आ जाती है नेट पर तो ऐसा क्यों देखो यह जो जीडीप हम कलकुलेट करता है यह करते हैं विल डिशंगे तो ग्रोस वेल डिशंगे तो अब यह आगे की बात है आपने नहीं पढ़ा है प्रदें पर लेने उसके बाद यह वास्त में आएगी कि हम लोग यह बता करते हैं किसके तुरू ग्रोस वेलिटेशन के तुरू यह निकि हम कोई भी जो आउट्पूट दिया होता है अब आउट्पूट तो हम किसके हम क्या बार्कूलेट्ट करते हैं margar r egpris% कोई चीज बनी हैए इत्ना भी प्रोडग्शन हुआ was my user text patience politics अब इस ही टाइब से सक्टर से क्ट्रों तो GDP आता हैए ठीक है तो GDP आता है अब बात यह है कि आपने कोई भी चीज जितना भी देश में प्रोडक्शन हो रहा है उसमें से उसकी इंटर्मिडेट कोस्तों माइनस कर दी और माइनस करने पर जो आया वह वेल्य अधिन अब लेकिन एक चीज जो यह जो भी डिरेक्ट चीजे थी वह तो आपने माइनस कर दी लेकिन एक में कर दी तो उसमें वह सामीलayı उपाएगी जैसे कि एक देश में रिप्रोडक्शन होआ उस में से उसको प्रोडूइस कर दी लेकिन एकि conjun där पाते वह कुंसी आप जैसे बड़ी जो श्ल haw morals बड़ी बड़ी असे जितनी भी है जैसे कि आपके ब्रीज हुन है आपका रोड है या बड़ी मसीनरीज है यह जो जितनी मीचीजें है वह भी तो वह भी तो उनके भी तो वेल्यू कम हो रही है तो वह माइनस नहीं कर पाएं ठीक और आपने कि झाल में ग्लास 11 साथ लोग पड़ते आँ गें जो डारीक्त ही माइनस करते हैं उसके बाद आता उसको भिएन अ holiness करते मिम्हाख घंद मिंड़ी समक्न करते है तो ग्रॉस आये गा इसी टाइक सा यहां पर हैक कि बड़े आश्पेक्त में देखे एक देश के अस्पेक्ट में देखें तो डेपरिसेशन क्या है इन डायेक्ट इसके लाएब बाकी सब कोष्ट क्या है डायेक्ट तो यह तो यह न ग्रोस आता है तो इसी टाइप से यहां और भी Output में से intermediate cost माइनेस कर दिया तो क्य आया Gross आया इस जोग्रोश होता है वो नेट पर आजाता है तो यह जो funda है फर्मूला है जो है इसलिए पर इसलिया जो नेट है अवह कि सी आजाएंगे तह। आज बहुए आए अगे बढ़ता है नेस बात हैनलोग नेस बात है ज्ना बात है हम ऐसा बोल सकता है कि कोई चीज मार्केट प्राइस पर दे रखी उसको हम फेक्टल कॉस्ट पर लाने के लिए में क्या मैनेस करना पड़ेगा तो ऐसा क्यों करना पड़ता है यह यह ऐसा ही क्यों यह फार्मूला है फार्मूला दे दिया क्वेशन करते हैं साल हो गए लेकिन ऐसा क्यों हौता है कभी नीए सोचा तो अभी सुचता है दीए हम बना रहे तो कोई भी चीच बनाने के लिए क्लि misma ये लगता है क्लेकी बनाने क्लीक और स्टहकेकृ और प्रोडॉक्ट्शन चाहिए तो इसके बदले वहकर कॉस्ट या पड़ते हैं कि सिस्थिट राय। रहलतें जिसेग्र टा रहे रोलकुल है इंटरस्ट है होगम है आप का रेन्टों गोा इंटरस्ट प्रोफिट है ना बैboard सेलेश्च Göran's. भिनी हैं भी इन सब कों मत अनका इंगे को बोलते हैं प्यांनल धुमन वॉल तुब है या फेक्तर कोष्ट बोल दो ऑप या फेक्टर इंकम बोल दो अप एक यह कई बात नहीं मांत अब वा replied मार्केट में जब आती है तो उसमें यह सब चीजे तो सामील होती होती है तो इसको बनाने के लिए किसी को रेंट दिया होगा किसी को रोयल्टी दिया होगी किसी को इंट्रस दिया होगा किसी को प्रोफिट मिला होगा और तब जारके मार्केट में आया होगा अब मार्केट में आया होगा और जब इसकी मार्केट प्राइस तई हुई होगी तो मार्केट प्राइस में एक और चीश सामिल होगी इन सब के अलावा इन सबस्के अलावा एक और शीशामिल हुई होगी मैं माल लेता हूं कि यह पेन बनाने के लिए 2 रुपे करेंड, 2 रुपे करेंड, इंट्रस, प्रोफिट सब मिला जो लार के माल लेता हूं कि 15 रुपे खर्च होगे और इसका प्रोफिट सब मिला लोगा, इसके बाद मालो होगा आपका indirect tax कितना क्या हुआ होगा indirect tax माल लेता हूं मैं इस पर कि इस पर पांच रुपए इंडरेक्ट टेक्स लगा तो यह कितने बिखरा मार्केट में यह मार्केट बिखरा है पत्तीस रुपए में ठीक तो हम यदि किसी भी चीज की मार्केट प्राइस में से यदि हम उसमें से उस पर लगना लगा एंडरेक्ट टेक्स घटा देंगे तो किस बचेगी वह बचेगी आपकी फेक्टल कॉस्ट पर इसमें मैंने प्लस किया इंडरेक्ट टेक्स तो यह मार्केट प्राइस आ गया तो इसी टाइब से मार्केट प् पूरे देश में होने वाले प्रोडक्शन का हरम पूरे टेस में प्रोडक्शन हुए जो भूक्सांग ने éret份 प्रॉडक्शन ज्युंड है उसकी मार्केट और उसके अपने पिसित पर जाला है तो हमने चाह चैए कि गवर्मेंट के पास जितना भी इंडरेक्ट Take œ लिया और इसमें से जिपना सब्सेटी गवर्मेंट ने पे करिये वह माइनस कर दी तो इंडरेट टेक्स में से सब्सेटी माइनस कर दी तो हमें क्या मिल जा ने इंडरेट टेक्स मिल गया ताकि हमें जो है हमें जो एक्च्वल वेल्यू है वह पता सेल जाए तो गवर्मेंट के पास मान लीजिए 100 मार्केट प्राइस में बन जाती है तो फेक्टर कोस्ट और दूसरी का होती है दूसरी चीज होती है उसके उसके लगने वाला इंडारेक्ट टेक्स इंडारेक्ट टेक्स आजिए ठीक इस से मिलाव के का मिल जाती है वह सीड़ी सारी चीज है वहहुए बद च। princi हम कोई छिए डोमेस्टिक पे देर खीद उसको अने के लिए एन फाई ये प्लस क्यों करते हैं देखे बाट की कि एड़ीपी एड़ एपसी यानि कि डॉमेस्टिक इंकम एक देश में होने वाले 행्डरी में एग देश से देश की वा होने वाली इंकम है मान लीजे 1000 कροोर ठीक है अब क्योंता देश के अंदर नेट की वी इनकम है कर दो हमें कर दो नेशनलजी नेशनल इस उस देश के लोगों की इंकम इनकम प्रशे ऑफ कंट्री तो हमें देश के लोग इनकम पता करना है तो इन्हेंँने देशक्ण कमाई होगा देशक्टा कमाया होगा तो यहां कीतार है यहां से कमाया व्रझ प्लस कर देंगे तो क्या हो जाएगी यह जो इंकम आएगी यह आजाएगी यहां के देश के लोगों की इंकम पता करना है तो देश के लोगों की इंकम पता करना है तो देश के लोगों की इंकम देश के अंदर से भी हो देश के बाहर से भी है तो देश के बाहर से होने हाले इंकम को प्लस कर तो आइफॉप कि आपको यह फार्मुला भी तक क्लियर होगया होगा, GDP से हम NLP तक क्यों आते हैं, ठीक अब यह एधिया आपको नहीं भी क्लियर होगा, तो आपको क्रोना क्या है, आपको चैप्टर जो चैप्टर नमबर 3 जो है, National Income Related Aggregates, उसमें आपको करना यह है, कि उस में आपको जो छोटे-छोटे questions दे रहें, वो questions एक बार आप solve करेंगे, तो बहुत जल्ली आपको clear cutter हो जाएगा, I hope कि आपको मैं कुछ पंड़े clear कर पाया हो जी, आपको मेरे वोड़ी अच्छ लग रहे हैं, तो share जरूर करेंगे, फिर मलते रहेंगे, तब तक clear with the have a great day, thank you very much